हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ चंदन और आप देख रहे हैं हेल्फ स्रीज यूटूब चैनल आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बैंक के वेकेंसी के विशे में जिहां फ्रेंड्स बैंक का वेकेंसी आचुका है जिसमें टोटल पोस्ट 8301 है चलिए जान लेते हैं इस फर्म भरने संबंधी तमाम जानकारी यदि आप भी बैंक का फर्म भरना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाश्ट तक देखें इसके लिए हम सबसे पहले आएंगे हम अपने वेबसाइट पे और जान लेते हैं इसका पुरी जानकारी इसके लिए सबसे पहले आपको बता दे इस फॉर्म का रिलीज होने का यानि आने का नोटिपिकेशन आ चुका है 19 जनवरी 2018 को और ये फॉर्म आज दिनांक 20 जनवरी 2018 से ओल्लाइन फिलाफ होना स्टार्ट हो चुका है इस फॉर्म का भरने का लाश्ट डेट 10 फॉर्वरी 2018 है साथ ही इस फॉर्म में किया जा रहा है सायद जल्दिवाजी यानि शिग्र ही आपका एड्मिट कार भी रिलीज कर दिया जाएगा जो की अभलेबल हो जाएगा फॉर्वरी 2018 में ही और जान लेते हैं इस फॉर्म का भरने का चार्ज जनरल केटेगरी साथ ही OVC के लिए 600 रुपिया है जबकि SC और ST के लिए 100 रुपिया साथ ही विकलांग केटेगरी यानि PH के लिए 100 रुपिया फी है और इसे भरने के लिए अलग अलग जगा अलग अलग फी लिया और इस वेकेंसी का टोटल सीट है 8301 और इसके अंतरगत दो फॉर्म भरे जाएंगे नमबर एक जुनियर एसोसियेट रेगुलर पोस्ट और दूसरा जुनियर एसोसियेट बैकलोज पोस्ट जिसका एज 20 वर्ष से लेके 28 वर्ष तक है जिसकी गन्णना क्या जाएगा या जानी 1.1.2018 से उसको गिंती में लिया जाएगा और साथ ही इस फॉर्म को भरने के लिए योग्यता न्यूनितम क्वालिफिकेशन बैचलर डिगरी होना चाहिए चाहे वो किसी भी स्ट्रीम से हो और इस फॉर्म को भरने के लिए अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग पोस अफिसियल वेबसाइट पर यदि आप जाना चाहते हैं तो उसका वी लिंक भी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यदि इस फॉर्म की सारे जनकारी को आप पढ़ना चाहते हैं तो ये पीडिया जो देख रहे हैं इसे डानलोड करने का लिंक भी हमा हाले इस simplesmente पर जहां आपको इस फर्म को भरने के लिए Total single है स्टेप में आपको basic information फिलब करना होगा जैसे यहां आपका पर चुमिल की पुना कन्फर्म फर्स्ट नेम यानि इस फर्म को भरने के लिए आपको दो-दो ऑन स्टेप में लिया जा रहा यह एक बार नाम जो फर्स्ट नाम टाइप कर रहे हैं ठीक वही नाम फिर से यहां टाइप करें और मिढल नेम फिर से मिढल नेम पुना है लास्ट नेम इसे करके यहां आपको detail फिल अफ करना है साथ ही आपको mobile number यहाँ जो fill up कर रहे हैं ध्यान रहे वो number आपका ही हो वो number यहाँ fill up कर सकते हैं alternate यदि mobile number हो तो भी यहाँ fill कर सकते हैं इसे यह alternate mobile number जरूरी नहीं है और ध्यान रहे जो star mark है उसे भरना ही भरना है और आपको यहाँ type करना है email id ध्यान रहे email id यहाँ आपको full type करना नहीं है email id at the rate से पहले जो भी भाग हो वो यहाँ type कर देना है और जब कि at the rate के बाद यहाँ पर आपको drop down बटन से select करना है यदि Gmail पर आपका email हो तो यहाँ gmail.com select कर सकते हैं यदि yahoo पर हो तो yahoo.com select कर सकते हैं करके आप email id यहाँ fill up कर दे पुना इम यहाँ email id fill up कर दे और उसके बाद यहाँ जो capture दिखाए दे रहा है वो यहाँ type करके save and next बटन पर किलिक करें उसके बाद आपको यहाँ photo or sign upload करना होगा यदि photo or sign upload करने में यदि size कम बेस का प्रोब्लम आया तो इसके लिए एक वीडियो हमारे चैनल पर पहले सही उपलब्द है उस वीडियो को आप देख सकते हैं ऐसे i button पर किलिक करके वो वीडियो आसानी से आपको मिल जाएगा और यहाँ basic information भर देने के बाद application को एक वाई फिर से देख लेना है कि उसमें कोई खराबी या फिर गलती तो नहीं है यदि आपको application लगे कि यह ठीक से fill up किया हुआ है तो submit करे और उसके बाद next option में payment यहाँ कर सकते है और जब payment हो जाए तो आपका form successfully fill up हो जाता है तो वीडियो के description में comment करें हम उसका जवाब च्रिक्रिये देंगे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद friends